हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल रस्तोगी कोचिंग में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के गणित प्रश्नावली पाँच दशमलव एक के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले भाग में प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर तीस तक के सभी प्रश्नों को हल करके वीडियो अपलोड कर दिया गया है। यदि उस भाग का वीडियो आप सभी विद्यार्थी नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जा कर के वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में प्रश्न नंबर इकतीस से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो प्रश्न नंबर इकतीस है, दर्शाइए कि एफ एक्स बराबर दिया गया है कास एक्स स्क्वायर द्वारा परिभाषित फलन एक संतत है। तो यहाँ पर संतत होने का नियम जो है लागू करके और एफ एक्स का मान क्या दिया गया है, कास एक्स स्क्वायर दिया गया है, इसको संतत जो है सिद्ध करके दिखाया जाएगा। तो कैसे सिद्ध किया जाएगा, एक एक लाइन को जो है अच्छे से आप सभी विद्यार्थी समझिएगा। जहां आपको समझ में नहीं आएगा वहां पर आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा। तो यहाँ दिया गया एफ एक्स बराबर कास एक्स का स्क्वायर, यहाँ पर यक्स का मान कोई मान लेंगे और उस मान की सहायता से इसको संतत किया जाएगा। तो मान लेते हैं कि माना यहाँ पे दिया गया माना यक्स बराबर के, मान लेते हैं यक्स बराबर हमको के पर जो है चेक करेंगे कि ये संतत है कि नहीं है। तो यक्स के स्थान पे अब के लिखेंगे तो क्या बनेगा यहाँ पर एफ यक्स बराबर हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे कास हो जाएगा और यक्स को हटा देंगे, उसके स्थान पे क्या लिखेंगे के स्क्वायर हो जाएगा। बन गया समीकरण नंबर एक हो जाएगा। तो यहाँ पर किसका मान निकल गया, एफ एक्स का मान निकल गया। अगला जो बनेगा क्या बनता है, एल एच एल, इसको कहते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट कहा जाता है। अब लेफ्ट हैंड लिमिट कैसे निकालेंगे, तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे लिमिट हो जाएगा, यक्स टेस्ट टू हो जाएगा, के के ऊपर माइनस हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे कास हो जाएगा, यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिमिट को क्या करेंगे, चेंज कर देंगे। लिमिट चेंज कैसे होता है, सबसे पहले यहाँ यक्स है तो यहाँ लिखेंगे यक्स हो जाएगा बराबर हो जाएगा और यहाँ पे क्या लिखा गया, यहाँ पर के है तो यहाँ के हो जाएगा माइनस हो जाएगा और क्या हो जाएगा, ई एच होता है। लिमिट चेंज जो है आपको बताया जा चुका है कि लिमिट चेंज कैसे किया जाता है। सबसे पहले यक्स है तो पहले यक्स लिखेंगे, के है तो के लिखेंगे, माइनस है तो माइनस हो जाएगा एच। अब यहाँ यक्स का मान यहाँ पे क्या रखें, के है तो यहाँ के हो जाएगा बराबर हो गया के माइनस जो है एच हो जाएगा। अब एच को पछांतर कर लेंगे तो एच बराबर क्या बनेगा, के माइनस के हो जाएगा, एच बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। तो यहाँ पर हर प्रश्न में एच का मान क्या आता है, जीरो आता है। अब यहाँ लिमिट क्या हो गया है, चेंज हो चुका है। अब यहाँ मान को रखेंगे तो यहाँ लिखेंगे लिमिट हो जाएगा, लिमिट अब यक्स हट जाएगा और यक्स के स्थान पे अब क्या लिखेंगे, एच टेस्ट टू क्या बनेगा, जीरो हो जाएगा, कास हो जाएगा और यहाँ यक्स हट करके उसके स्थान पे क्या लिखेंगे, तो के माइनस एच का होल स्क्वायर। यक्स के स्थान पे क्या लिखेंगे, के माइनस एच का होल स्क्वायर हो जाएगा। मतलब जब लिमिट चेंज करेंगे तो इस मान को भी चेंज कर दिया जाता है जो यक्स का मान है। अब एच के जगह पे जीरो रख देंगे तो एच के जगह पे जब जीरो रखेंगे तो क्या बनेगा, यहाँ पर कास हो गया, के माइनस जीरो हो गया, वर्ग हो गया। अब यहाँ के में से जीरो को घटा देंगे तो क्या बचेगा, कास के का स्क्वायर हो जाएगा। और ये बन गया समीकरण नंबर क्या, दो। तो समीकरण एक को ध्यान से देखिए और समीकरण दो को भी ध्यान से देखिए, क्या यह दोनों मान बराबर आया कि नहीं आया, दोनों मान बराबर आ चुका है। अब यहाँ पे लिखेंगे राइट हैंड लिमिट इसको कहा जाएगा। और राइट हैंड लिमिट कैसे निकालते हैं, तो लिखेंगे यहाँ पे लिमिट हो जाएगा और लिमिट होने के बाद से यहाँ लिखेंगे यक्स हो जाएगा, टेस्ट टू हो गया, के के पावर क्या बनेगा यहाँ पर प्लस, यहाँ प्लस होता है ऊपर वाला में माइनस होता है। और यहाँ क्या लिखेंगे कास यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ लिमिट को यहाँ पर भी चेंज करेंगे, यहाँ लिमिट कैसे चेंज होगा, सबसे पहले यक्स है तो यक्स बराबर कर लेंगे, के है तो के हो जाएगा, प्लस है तो प्लस हो जाएगा और यच हो गया। यक्स के जगह पे क्या बनेगा, के बराबर क्या हो जाएगा, के प्लस यच हो जाएगा। के को पक्षांतर करेंगे तो के माइनस के बराबर क्या हो जाएगा, यच। के में से के को घटा देंगे तो क्या बनेगा, जीरो बराबर यच, या यच बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। तो यहाँ यच का मान क्या गया है, जीरो आ गया है। तो यहाँ पर भी लिखेंगे, अब यहाँ पर लिखेंगे लिमिट हो गया और यहाँ यक्स अब हट जाएगा, यच हो जाएगा, टेस्ट टू जीरो हो जाएगा, कास हो जाएगा। और यहाँ यक्स के स्थान पे अब क्या लिखेंगे, तो यक्स के स्थान पे के प्लस यच लिखेंगे होल स्क्वायर। पहले क्या था, के माइनस एच था, अब क्या हो गया, के प्लस एच हो गया। एच के जगह पे जीरो को रख देंगे तो क्या बनेगा, कास हो गया, के प्लस जो है जीरो का वर्ग बन जाएगा, बराबर हो गया, कास हो जाएगा, जीरो के में जीरो जोड़ेंगे तो के हो जाएगा, के के ऊपर पावर दो हो गया, समीकरण नंबर तीन हो गया। तो यहाँ पर यक्स बराबर के जब ले करके प्रयोग किए तो एफ एक्स का मान जितना एफ एक्स का मान आया है उतना ही देख सकते हैं, एफ एक्स का मान और एल एच एल का मान वही आया और आर एच एल का मान भी जो है वही आया। तीनों मान यहाँ पे आपस में क्या गया है, बराबर आ गया है। तो यहाँ लिखेंगे एफ एक्स का मान और एच एल का मान और आर एच एल का मान, ये तीनों मान आपस में जब बराबर आ गया है तो क्या माना जाएगा, एफ एक्स बराबर कास यक्स का स्क्वायर क्या है, संतत हैं, संतत हैं। यहाँ लिख लेंगे संतत हैं। कैसे संतत हैं, क्योंकि तीनों मान आपस में क्या गया है, बराबर आ गया, इसलिए यह मान क्या हो गया, फलन संतत हो जाएगा। तो प्रश्न नंबर 31 जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर 32।
तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर बत्तीस। तो प्रश्न नंबर बत्तीस में भी आपको दर्शाइए, मतलब आपको सिद्ध करके दिखाना है और कैसे क्या सिद्ध करना है, तो दर्शाइए कि एफ एक्स का मान जो है माड कास यक्स द्वारा परिभाषित फलन एक संतत फलन है। तो यहाँ पर भी संतत होने का नियम लागू किया जाएगा। सेम इकतीस जैसे हल किए हैं, सेम बत्तीस को भी ऐसे ही हल किया जाएगा। तो कैसे हल करेंगे, तो सबसे पहले लिखेंगे एफ एक्स बराबर हो जाएगा और माड लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे कास यक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर यक्स बराबर कोई मान लेकर के चेक करेंगे क्या यह संतत है कि नहीं है। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे माना और माना लिखने वाले लिखेंगे माना यक्स बराबर, यहाँ पर भी चेक कर लेंगे के पर, यक्स बराबर के पर। तो अब यक्स के स्थान पे जब लिखेंगे यहाँ पर एफ यक्स हो जाएगा, बराबर हो गया, माड हो जाएगा और माड होने के बाद से यहाँ क्या लिखेंगे कास हो जाएगा और यक्स हट जाएगा और यक्स के स्थान पे क्या लिखेंगे के लिखेंगे। तो यहाँ पे के हो गया, तो क्या गया यहाँ पर कास, यहाँ पर के आ गया। तो यहाँ पे कास के किसके स्थान पे आया है, तो यक्स को हटाए हैं और यहाँ पर के जो है रख करके चेक कर रहे हैं कि संतत है कि नहीं है। तो बन गया समीकरण नंबर एक। अब यहाँ पर एल एच एल निकालेंगे। एल एच एल कैसे निकलता है तो आपसे विद्यार्थी जानते होंगे कैसे हल किया जाता है। सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पे लिमिट हो जाएगा, यक्स टेस्ट टू हो जाएगा और यहाँ पे लिखेंगे के के ऊपर क्या होगा माइनस हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे एफ एक्स। तो यहाँ पर लिखेंगे लिमिट हो जाएगा, लिमिट यक्स टेस्ट टू हो गया, के के ऊपर माइनस हो गया, एफ एक्स का मान क्या है माड है, कास यक्स है। अब यहाँ लिमिट को क्या करेंगे चेंज कर देंगे। लिमिट चेंज कैसे होता है, सबसे पहले यक्स है तो यक्स लिखेंगे, बराबर हो गया और यहाँ लिखेंगे के हो गया, माइनस हो गया और एच हो जाएगा। अब यहाँ यक्स का मान क्या रखना है तो यक्स का मान के बराबर के माइनस एच हो जाएगा। यहाँ लिमिट को क्या कर रहे हैं चेंज कर रहे हैं। अब एच बराबर क्या होगा तो एच बराबर के माइनस के को घटा देंगे तो एच बराबर क्या आ गया जीरो आ गया। तो हर लिमिट को जब भी चेंज किया जाता है तो एच का मान क्या आता है जीरो आता है। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे लिमिट हो जाएगा, लिमिट अब एक्स हट करके क्या बनेगा एच टेस्ट टू जीरो हो जाएगा, माड हो जाएगा, कास हो जाएगा और यक्स हट करके क्या लिखेंगे के माइनस एच का क्या हो जाएगा माड हो जाएगा। अब यहाँ पर एच के स्थान पे क्या लिखेंगे जीरो रख लेंगे, बराबर कर लेंगे, बराबर हो जाएगा। अब यहाँ लिखेंगे कास हो जाएगा, यहाँ कास हो गया कोष्टक में के माइनस, तो एच का मान इसमें क्या रख दिए जीरो रख दिया गया। अब यहाँ के में से जब जीरो को घटा देंगे तो क्या आ जाएगा कास और यहाँ क्या बनेगा, के आ जाएगा और बन गया समीकरण नंबर कितना, समीकरण नंबर दो हो गया। तो समीकरण एक का मान देख लीजिए और समीकरण दो का मान देखिए क्या बराबर आ गया। तो समीकरण एक का मान और समीकरण दो का मान आपस में क्या आया है, बराबर आ चुका है। अब अगला जो लिखेंगे R H L, R H L इसको क्या कहते हैं, राइट हैंड लिमिट कहा जाता है। अब राइट हैंड लिमिट कैसे हल करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे लिमिट हो गया, यक्स हो जाएगा, टेस्ट टू हो गया, के के ऊपर प्लस हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे एफ एक्स हो जाएगा। तो यहाँ लिमिट जो है क्या रखेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर यक्स का मान के से बड़ा, और यहाँ कैसे चेंज करेंगे, तो सबसे पहले यक्स बराबर के प्लस एच हो जाएगा। यक्स का मान क्या रखना है, तो के बराबर यहाँ के प्लस एच हो जाएगा। के को पक्षांतर करेंगे तो के प्लस में है, जब पक्षांतर कर देंगे तो के माइनस के हो जाएगा बराबर एच हो जाएगा। के में से के को घटा देंगे तो जीरो बराबर एच हो जाएगा, या एच बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। अब यहाँ लिमिट को चेंज कर लेंगे तो क्या बनेगा, यहाँ पर लिमिट हो जाएगा, पहले यक्स हो गया, टेस्ट टू हो गया, के के पावर प्लस, और एफ एक्स को हटाएंगे तो एफ एक्स का मान क्या था, माड था, कास क्या था, यक्स था। अब यहाँ यक्स को जगह पे क्या लिखेंगे, यक्स के जगह पे जो है अब यहाँ यच बराबर जीरो रखा जाएगा और यहाँ जो है यक्स को हटा करके क्या लिखेंगे, के प्लस यच रखेंगे। तो अब लिमिट यहाँ लिखेंगे लिमिट और यच हो गया, टेस्ट टू हो गया, जीरो हो गया, माड हो गया, कास हो गया, यक्स के जगह पे क्या लिखेंगे तो के प्लस यच हो जाएगा। अब यच के जगह पे जीरो रख लेंगे, तो अब यच के जगह पे जीरो जब रखेंगे तो कास हो गया, के प्लस एच का मान जीरो हो जाएगा और यहाँ पे जब के में जब जीरो जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो कास के ही रहेगा। तो यहाँ पे क्या पता चला कि एफ एक्स का मान और एल एल एच एल का मान और आर एच एल का मान, ये तीनों मान आपस में क्या हैं, बराबर आ गए। तीनों मान जो है एक माड कास के आया था समीकरण एक में भी, समीकरण दो में भी, और इसको समीकरण नंबर तीन भी मान लेंगे। इसको तीनों में क्या है, बराबर है। और जब बराबर है तो लिखेंगे एफ एक्स बराबर क्या था, माड कास यक्स जो है क्या है, फलन जो है क्या हो जाएगा, संतत है। तो यहाँ अतः लास्ट में लिख लेंगे और फलन लिखेंगे क्या है, संतत है। क्यों संतत है, क्योंकि तीनों मान आपस में क्या आ चुका है, बराबर आ चुका है, इसलिए यह फलन क्या हो गया है, संतत हो गया है। तो आज का ये वीडियो आप सभी विद्यार्थियों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।